हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल study147 में। आज हम world geography का एक इम्पोर्टेंट पार्ट उत्तरी अमेरिका महाद्वीप और दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप, इन दोनों को cover करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे नॉर्थ अमेरिका की। ये जो आपको मैप दिखाई दे रहा है यह है नॉर्थ अमेरिका का मैप। इसमें हम सबसे पहले बात करते हैं विश्व के सबसे बड़े द्वीप की, जिसका नाम है ग्रीनलैंड। जो आपको मैप में दिखाई दे रहा है ये यहाँ पे स्थित है ग्रीनलैंड, जो कि विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। और जो ग्रीनलैंड है यह नॉर्थ अमेरिका के अंदर स्थित है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है कि ग्रीनलैंड यह कहाँ पर स्थित है, तो यह नॉर्थ अमेरिका के अंदर स्थित है। और यदि हम पॉलिटी के अकॉर्डिंग बात करें तो जो ग्रीनलैंड है इस पर यूरोप का एक देश है डेनमार्क, इसका राजनीतिक अधिकार है। तो एग्जाम में जैसे क्वेश्चन पूछे उसके अकॉर्डिंग इसका आंसर हो जाएगा। यदि क्वेश्चन पूछे कि ग्रीनलैंड पर किस कहाँ पर स्थित है, तो यह नॉर्थ अमेरिका के अंदर स्थित है। और यदि पूछे कि ग्रीनलैंड पर किसका अधिकार है, तो इस पर अधिकार है डेनमार्क का। नेक्स्ट है बेरिंग जल संधि, जो कि रूस और अमेरिका के मध्य स्थित है। यानी यहाँ पे तो हो गया रूस और ये इस तरफ हो जाएगा अमेरिका। तो रूस और अमेरिका के मध्य में स्थित है यहाँ पे बेरिंग जल संधि। अमेरिका की जगह यहाँ पे दिया हुआ हो सकता है अलास्का। तो ध्यान देना है जो बेरिंग जल संधि है यह रूस और अलास्का के मध्य में है। अलास्का जो है यह अमेरिका का ही सबसे बड़ा प्रांत है। तो यह जो अमेरिका है इसी का सबसे बड़ा प्रांत है अलास्का, और अलास्का और रूस के मध्य में पाई जाती है बेरिंग जल संधि। नेक्स्ट है दस हजार द्वारों की घाटी, यह भी अलास्का के अंदर ही है। अपलेशियन पर्वत श्रेणी, इसको खनिजों का अजायब घर कहा जाता है। अब मैप में देखते हैं कि ये अपलेशियन पर्वत श्रेणी कहाँ पे है। तो ये जो लाइन ड्रॉ हो रही है इसी जगह पर स्थित है अपलेशियन पर्वत श्रेणी, और इसी अपलेशियन पर्वत श्रेणी को कहा जाता है खनिजों का अजायब घर। नेक्स्ट है एस्किमो के घर, इनको कहा जाता है इग्लू। तो एग्जाम में यहां से क्वेश्चन पूछ लेता है कि इग्लू किसको कहा जाता है, तो इग्लू कहा जाता है एस्किमो के घर को। और जो एस्किमो है इसके घर पाए जाते हैं टुंड्रा प्रदेश के अंदर। ये जो आपको मैप में दिखाई दे रहा है ना, ये वाला एरिया, यही एरिया है टुंड्रा प्रदेश। और यहाँ पे पाए जाते हैं एस्किमो, और इन्हीं एस्किमो के घर को कहा जाता है इग्लू, जो कि बर्फ के बने हुए हैं। नेक्स्ट है।
ग्रेट लेक एरिया यानी जो महान झील क्षेत्र है, यह पाँच झीलों से मिलकर बना हुआ है और यह अमेरिका और कनाडा इनकी सीमा पर स्थित है। यानी यहाँ पे तो है कनाडा और यहाँ पे स्थित है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और इन दोनों की सीमा पर स्थित है ग्रेट लेक एरिया यानी महान झील क्षेत्र। अब ये जो ग्रेट लेक एरिया है इसमें आती है टोटल पाँच झीलें और इन पाँच झीलों को याद करने की ट्रिक है सुपर मिशन है ई आंटी। तो सुपर मिशन है ई आंटी, इस ट्रिक से इन पाँच झीलों को याद रख सकते हैं। यानी सुपर से मिलके बन जाएगा सुपीरियर झील, मिशन से हो जाएगा मिशिगन झील, है से मिलके बनेगा अपने पास में ह्यूरोन झील और ई से मिलके बन जाएगा ईरी झील, आंटी से मिलके बनेगा अपने ऑन्टेरियो झील। तो यह है पाँच झील, सुपीरियर, मिशिगन, ह्यूरोन, एरी और ऑन्टेरियो झील। नेक्स्ट है जो सू नहर है, यह सुपीरियर झील और जो ह्यूरोन झील है इन दोनों के मध्य पाई जाती है। यानी यहाँ पे तो है सुपीरियर झील और यहाँ पे स्थित है ह्यूरोन झील, इन दोनों के मध्य में पाई जाती है शू नहर। और जो एरी झील और जो ऑन्टेरियो झील है इन दोनों के मध्य में पाया जाता है नियाग्रा जलप्रपात। तो ध्यान देना है नियाग्रा जलप्रपात यह तो ईरी और ऑन्टेरियो इन दोनों नदियों के मध्य पाए जाते हैं, जबकि जो सू नहर है यह सुपीरियर और ह्यूरोन झील इन दोनों के मध्य में है। नियाग्रा जलप्रपात यह संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा की सीमा पर स्थित है। नेक्स्ट है सबसे बड़ी मीठे पानी की झील यह सुपीरियर झील है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे कि नॉर्थ अमेरिका की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, तो यह है सुपीरियर झील। शिकागो जो कि मिशिगन झील के किनारे स्थित है। तो जो नॉर्थ अमेरिका का शहर है शिकागो, यह मिशिगन झील के किनारे स्थित है। नेक्स्ट है अमेरिका और जो कनाडा है इसके मध्य में पाई जाती है 49 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा, यानी यह जो कनाडा है और यहाँ पे स्थित है उत्तरी अमेरिका यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, इन दोनों के मध्य में पाई जाती है 49 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा। नेक्स्ट हम देखते हैं पनामा नहर। पनामा नहर जो है यह प्रशांत महासागर और कैरिबियन सागर इन दोनों को आपस में जोड़ती है। मैप में आपको यहाँ पे दिखाई देगी पनामा नहर, ये इस जगह पे है पनामा नहर। और ये जो पनामा नहर है ये इस तरफ तो है प्रशांत महासागर और यहाँ पे है कैरिबियन सागर। तो पनामा नहर प्रशांत महासागर और कैरिबियन सागर इन दोनों को आपस में जोड़ने का काम करती है पनामा नहर।
यहीं पे यदि एग्जाम के अंदर क्वेश्चन में कैरिबियन सागर ना हो तो उसकी जगह आपको दिखाई देगा अटलांटिक सागर। तो ध्यान देना है कि जो पनामा नहर है यह प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को आपस में जोड़ती है। नेक्स्ट है पनामा जल संधि, यानी यह जो पनामा जल संधि है यह उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका इन दोनों को आपस में जोड़ने का काम करती है। तो पनामा जल संधि दक्षिणी अमेरिका और उत्तरी अमेरिका इन दोनों को आपस में जोड़ती है। नेक्स्ट है येलो स्टोन नेशनल पार्क, यह अमेरिका के अंदर स्थित है। न्यूयॉर्क जो कि हडसन नदी के किनारे स्थित है और जो न्यूयॉर्क है यहीं पे मुख्यालय है यूएनओ का, यानी संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय न्यूयॉर्क के अंदर स्थित है। और संयुक्त राष्ट्र संघ इसकी स्थापना हुई थी 1945 के अंदर। नेक्स्ट है वॉशिंगटन डीसी जो कि पोटामेक नदी के किनारे स्थित है और जो वॉशिंगटन डीसी है यहाँ पे मुख्यालय आईएमएफ का, यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसका मुख्यालय है वॉशिंगटन डीसी के अंदर और इसकी स्थापना हुई थी 1945 के अंदर। तो ध्यान देना है हडसन नदी के किनारे तो स्थित है न्यूयॉर्क, जबकि पोटामेक नदी के किनारे स्थित है वॉशिंगटन डीसी। नेक्स्ट है अमेरिका और मैक्सिको, इन दोनों के मध्य में है रियो ग्रैंडी नदी, यानी यहाँ पे तो है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और यहाँ पे है मैक्सिको, इन दोनों के मध्य में स्थित है रियो ग्रैंडी नदी। नेक्स्ट है मिसिसिपी और जो मिसौरी नदी है यह अमेरिका में है और इन दोनों को कहा जाता है जुड़वा नदी। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि जुड़वा नदी किन किन नदियों को कहा जाता है, तो यह कहा जाता है मिसिसिपी नदी और मिसौरी नदी, इन दोनों को कहा जाता है जुड़वा नदी जो कि अमेरिका के अंदर स्थित है। नेक्स्ट है युकाटन चैनल, और जो युकाटन चैनल है यह मैक्सिको, मैक्सिको को क्यूबा से अलग करता है। मैप में आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे तो स्थित है मैक्सिको और यहाँ पे स्थित है क्यूबा। तो मैक्सिको और क्यूबा इन दोनों को अलग करता है युकाटन चैनल, यहाँ पे स्थित है युकाटन चैनल। तो ध्यान देना है युकाटन चैनल मैक्सिको को क्यूबा से अलग करने का काम करता है, जबकि यही तो युकाटन चैनल है यह मैक्सिको की खाड़ी को कैरिबियन सागर से जोड़ता है, यानी यहाँ पे है गल्फ ऑफ मैक्सिको यानी मैक्सिको की खाड़ी, इसको कैरिबियन सागर से जोड़ने का काम करता है युकाटन चैनल। ध्यान देना है कि जो जल संधि होती है यह पानी वाली हिस्से को तो जोड़ेगी, जबकि जो स्थल वाला क्षेत्र होता है इसको अलग करेगी।
तो ध्यान देना है, जल संधि पानी वाले हिस्से को तो जोड़ती है, जैसे यहाँ पे युकाटन चैनल जो है यह मैक्सिको की खाड़ी को कैरिबियन सागर से जोड़ रहा था, जबकि स्थल वाला क्षेत्र जो था यानी मैक्सिको और क्यूबा, इन दोनों को अलग करने का काम करती है। आगे हम बात करते हैं चिनुक, और जो चिनुक है यह एक प्रकार की हवा है जो कि रॉकीज पर्वत से नीचे उतरती है और यह संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर बहती है। तो यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा कि चिनुक क्या है, तो चिनुक ध्यान रखना है एक प्रकार की हवा है और यह संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर चलती है। नेक्स्ट है गल्फ स्ट्रीम, और जो गल्फ स्ट्रीम है यह एक गर्म जलधारा है। और एक होती है लेब्राडोर जो कि ठंडी जलधारा है। तो ध्यान देना है गल्फ स्ट्रीम तो है गर्म जलधारा, जबकि जो लेब्राडोर है यह ठंडी जलधारा है। नेक्स्ट हम बात करते हैं दक्षिणी अमेरिका की। उत्तरी अमेरिका को हमने cover कर लिया है, अब हम cover करते हैं दक्षिण अमेरिका को। तो सबसे पहले इसमें बात करते हैं दक्षिणी अमेरिका का सबसे बड़ा देश यह ब्राजील है। जैसा कि आपको मैप में दिखाई दे रहा है यह है ब्राजील, जो कि दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है। ब्राजील में जो कॉफी के बागान है इनको कहा जाता है फेजेंडा। कॉफी बंदरगाह जिसका नाम है सेंटोस बंदरगाह, यह भी ब्राजील के अंदर स्थित है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है कि कॉफी बंदरगाह है किस बंदरगाह को कहा जाता है, तो यह कहा जाता है सेंटोस बंदरगाह को, जो कि ब्राजील के अंदर स्थित है। नेक्स्ट है सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला जिसका नाम है एंडीज पर्वत श्रृंखला। तो ध्यान देना है एंडीज पर्वत श्रृंखला जो है यह सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। ये जो आपको मैप में दिखाई दे रही है यही पर्वत श्रृंखला है जिसका नाम है एंडीज पर्वत श्रृंखला, और यह विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। दक्षिणी अमेरिका की जो सबसे ऊंची चोटी है जिसका नाम है माउंट एकांकगुआ, और जो माउंट एकांकागुआ है यह एंडीज पर्वत का ही हिस्सा है, और जो माउंट एकांकागुआ है यह अर्जेंटीना के अंदर स्थित है। नेक्स्ट है इक्वाडोर। दक्षिणी अमेरिका का एक महत्वपूर्ण प्रांत है इक्वाडोर। इक्वाडोर देश जो है यहाँ से भूमध्य रेखा गुजरती है। तो ध्यान देना है कि जो भूमध्य रेखा है यह इक्वाडोर से होकर गुजरती है। माउंट कोटोपेक्सी ज्वालामुखी यह भी इक्वाडोर के अंदर ही स्थित है और इक्वाडोर की राजधानी का नाम है क्वेटो। नेक्स्ट है, एक है गैलापागोस द्वीप समूह। ये जो इक्वाडोर है इसके पास में यहाँ पे पाया जाता है एक गैलापागोस द्वीप समूह जो कि इक्वाडोर के अंदर स्थित है और यह प्रशांत महासागर में, जो डार्विन था उसने यहीं पर रिसर्च की थी। एग्जाम में बाई चांस क्वेश्चन पूछ ले कि डार्विन ने कौन से द्वीप समूह पर रिसर्च की थी, तो ये की थी गैलापागोस द्वीप समूह पर, जो कि इक्वाडोर के अंदर स्थित है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अर्जेंटीना की। दक्षिणी अमेरिका का एक महत्वपूर्ण शहर है अर्जेंटीना। अर्जेंटीना की राजधानी है ब्यूनस आयर्स। तो ध्यान देना है कि अर्जेंटीना, इसकी राजधानी है ब्यूनस आयरस। पंपास घास के मैदान यह अर्जेंटीना के अंदर पाए जाते हैं और जो पंपास घास के मैदान है इन्हीं को अर्जेंटीना का हृदय कहा जाता है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि अर्जेंटीना का हृदय किसे कहते हैं, तो ये कहा जाता है पंपास घास के मैदान को। नेक्स्ट है पैटागोनिया मरुस्थल, जो कि अर्जेंटीना के अंदर स्थित है। दक्षिणी अमेरिका की जो सबसे ऊंची चोटी है माउंट एकांकगुआ, यह भी अर्जेंटीना के अंदर स्थित है। तो यह था अर्जेंटीना के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी। इसकी राजधानी याद रखनी है ब्यूनस आयरस। पंपास घास के मैदान अर्जेंटीना में पाए जाते हैं, जिनको कहा जाता है अर्जेंटीना का हृदय। पैटागोनिया मरुस्थल यह भी अर्जेंटीना के अंदर स्थित है और जो माउंट एकांकागुआ है यह अर्जेंटीना के अंदर है, दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी। नेक्स्ट है चिली और जो अर्जेंटीना की सीमा है, यहाँ पर विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है ओजस डेल सलाडो, जो कि एंडीज पर्वतमाला पर स्थित है। तो ध्यान देना है, यहाँ पे तो स्थित है चिली और यहाँ पे स्थित है अर्जेंटीना। इन दोनों की जो सीमा है, यहाँ पर विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है ओजस डेल सलाडो। ध्यान देना है, एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है कि विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी कौन सा है और यह कहाँ पर स्थित है। तो दक्षिणी अमेरिका की चिली और अर्जेंटीना की सीमा पर स्थित है विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी ओजस डेल सलाडो। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रशांत महासागर और जो अटलांटिक महासागर है, इन दोनों से कोलंबिया देश सीमा मनाता है। ये जो आपको दिखाई दे रहा है कोलंबिया, यह देश सीमा मनाता है एक तो प्रशांत महासागर से और एक अटलांटिक महासागर से, यानी इन दोनों के मध्य जो सीमा मनाता है वह मनाता है कोलंबिया। नेक्स्ट है टिटिकाका झील, जो कि पेरू और बोलिविया की सीमा पर स्थित है। यानी यहाँ पे तो हो गया पेरू और यह हो गया बोलिविया, इन दोनों की सीमा पर यहाँ पर स्थित है टिटिकाका झील। और टिटिकाका झील जो है यह विश्व की सबसे ऊंची नौकायन झील है। तो ध्यान देना है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है कि विश्व की सबसे ऊंची नौकायन झील कौन सी है, तो ये हो जाएगी टिटिकाका झील, जो कि पेरू और बोलिविया की सीमा पर स्थित है।
नेक्स्ट है अटाकामा मरुस्थल, और जो अटाकामा मरुस्थल है यह पेरू और चिली की सीमा पर स्थित है। तो ध्यान देना है, यहाँ पे तो हो गया पेरू और यहाँ पे हो गया चिली, इन दोनों की सीमा पर स्थित है अटाकामा मरुस्थल, जो कि विश्व का सबसे शुष्कतम मरुस्थल है। तो ध्यान देना है, दक्षिणी अमेरिका के अंदर स्थित है अटाकामा मरुस्थल और यह पेरू और चिली की सीमा पर स्थित है, जो कि विश्व का सबसे शुष्कतम मरुस्थल है। नेक्स्ट हम बात करते हैं दक्षिणी अमेरिका के वेनेजुएला की। जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है यह है वेनेजुएला। वेनेजुएला में जो घास के मैदान पाए जाते हैं उनको कहा जाता है लानोस घास के मैदान। वेनेजुएला की राजधानी है कराकस। तो ध्यान देना है कि जो कराकस है यह है वेनेजुएला की राजधानी। वेनेजुएला की मुद्रा है बोलीवर। और एंजल जलप्रपात यह वेनेजुएला के अंदर स्थित है और यह विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है, तो यह वेनेजुएला जलप्रपात। यह एंजल जलप्रपात जो कि वेनेजुएला के अंदर स्थित है। एंजल जलप्रपात जो है यह ओरिनोको या फिर केरो नदी पर स्थित है। तो एग्जाम में यहां से भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि जो एंजल जलप्रपात है यह कौन-कौन सी नदी पर स्थित है। तो ध्यान रखना है कि जो एंजल जलप्रपात है यह ओरिनोको या फिर इसी को कहा जाता है केरो नदी। तो ओरिनोको या फिर केरो नदी की पर स्थित है एंजल जलप्रपात, जो कि वेनेजुएला के अंदर स्थित है और यह विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। नेक्स्ट है अफवाह तंत्र के अनुसार सबसे बड़ी नदी जो कि है अमेजोन नदी। यहीं पे आपको ध्यान देना है कि यदि बात हो सबसे लंबी नदी की तो उसका नाम है नील नदी और यह मिस्र के अंदर है। जबकि यदि बात करें अफवाह तंत्र के अनुसार तो अफवाह तंत्र के अनुसार सबसे बड़ी नदी है अमेजोन नदी। अमेजोन नदी में जो घास के मैदान पाए जाते हैं उनको कहा जाता है सेल्वाज घास के मैदान। मोस्ट इंपोर्टेंट है सेल्वाज घास के मैदान जो कि अमेजोन नदी में पाए जाते हैं। दक्षिणी अमेरिका के दो देश, एक तो है बोलिविया और एक है पराग्वे, जो कि लैंडलॉक कंट्री है। यानी ये तो हो गया पराग्वे और यहाँ पे स्थित है एक बोलीविया। ये दोनों देश है लैंडलॉक कंट्री। अब आपको ध्यान रखना है कि ये जो लैंडलॉक कंट्री है यह क्या होता है। तो लैंडलॉक कंट्री वह कंट्री होती है जिनकी सीमा समुद्र से नहीं लगती है, उन्हें कहा जाता है लैंडलॉक कंट्री। और दक्षिणी अमेरिका में दो ही देश हैं, एक तो है बोलिविया और एक है पराग्वे, जिनकी सीमा समुद्र से नहीं लगती। बाकी जितने भी देश हैं उन सभी की सीमा समुद्र से लगती है।
नेक्स्ट है मैगलेन संधि, और जो मैगलेन संधि है यह अर्जेंटीना और चिली के मध्य में स्थित है दक्षिणी अमेरिका के अंदर। तो ध्यान देना है अर्जेंटीना और चिली इन दोनों के मध्य में है मैगलेन जल संधि। नेक्स्ट हम आगे देखते हैं दक्षिणी अमेरिका के महत्वपूर्ण देश और उनकी राजधानी। सबसे पहले हम बात करते हैं अर्जेंटीना की, जिसकी राजधानी है ब्यूनस आयरस। ब्राजील की राजधानी है ब्रासीलिया। इक्वाडोर की राजधानी है क्वीटो। नेक्स्ट है पेरू, जिसकी राजधानी है लीमा। पराग्वे की राजधानी है असुनियन। नेक्स्ट है बोलीविया, जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है बोलीविया, इसकी राजधानी है लापाज। चिली की राजधानी है सेंटियागो। कोलंबिया की राजधानी है बोगोटा। और वेनेजुएला, इसकी राजधानी है कराकस, जो आपको ऊपर दिखाई दे रहा है वेनेजुएला, इसी की राजधानी है कराकस। नेक्स्ट है उरुग्वे, और जो उरुग्वे, इसकी राजधानी है मांटेवीडियो। तो यह थे दक्षिणी अमेरिका के महत्वपूर्ण देश और उनकी राजधानी। दक्षिणी अमेरिका के अंदर जितने भी देश हैं वह सभी अपनी सीमा बनाते हैं ब्राजील से, जबकि दो देश, एक तो है चिली और एक है इक्वाडोर, यह दो देश ब्राजील से अपनी सीमा नहीं बनाते। बाकी ये जितने भी देश है Venezuela, Colombia, Peru, Bolivia, Paraguay, Uruguay और यहाँ पे हो गया अर्जेंटीना, यह सभी देश ब्राजील से सीमा बनाते हैं, जबकि जो है इक्वाडोर और एक है चिली, ये दोनों देश ब्राजील से अपनी सीमा नहीं बनाते। तो यह था आज का हमारा वीडियो उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका का। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अगले वीडियो में हम उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका इन दोनों से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन सभी को cover करेंगे।